दोस्तों इस टाइम पे काफ़ी लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पे मार्केट के अंदर डरे हुए हैं कि बिटकॉइन के चार्ट के अंदर हमें यहाँ पे डेथ क्रॉस देखने को नहीं मिल जाए। क्या होता है डेथ क्रॉस, क्या होता है गोल्डन क्रॉस, बिल्कुल हम बेसिक से इसको समझेंगे ताकि हर एक बंदा ये चीज़ समझ पाए और खुद भी यहाँ पे जाके खुद चेकआउट कर पाए कि हाँ भाई ये डेथ क्रॉस हो रहा है और ये गोल्डन क्रॉस हो रहा है, कैसे ये वर्क करता है, सारी चीज़ मैं आपको यहाँ पे डिटेल में समझाऊंगा। साथ ही बिटकॉइन का पूरा एनालिसिस यहाँ करके दूंगा कि डेथ क्रॉस आता है तो कितना डंप हमें देखने को मिल सकता है और डेथ क्रॉस कितना वर्क करता है यहाँ पे बिटकॉइन के चार्ट के ऊपर। तो उम्मीद करूंगा बिगनर्स के लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहने वाली है क्योंकि वो खुद भी ये चार्ट एनालिसिस कर पाएंगे डेथ क्रॉस का और गोल्डन क्रॉस का। सबसे पहले हम बात करते हैं death cross golden cross basically होते क्या हैं और क्यों हम इनको यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो मैं आप लोगों को जानकारी के लिए बता दूं, जो भी यहाँ पे हम चार्ट के अंदर पैटर्न वगैरह यूज़ करते हैं या इंडिकेटर्स यूज़ करते हैं, वो बेसिकली हम क्यों यूज़ करते हैं, बाइंग और सेलिंग प्राइस पता करने के लिए और मार्केट को प्रिडिक्ट करने के लिए कि यहाँ से ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी। सेम वैसे ही यूज़ होता है यहाँ पे डेथ क्रॉस और गोल्डन क्रॉस का। डेथ क्रॉस का मतलब ये होता है कि यहाँ से बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि मार्केट नीचे की तरफ डंप कर सकती है, जैसे कि आप नाम से ही समझ रहे होगे। वैसे ही गोल्डन क्रॉस का मतलब क्या होता है, गोल्डन क्रॉस का मतलब होता है कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे। अब गोल्डन क्रॉस हम कैसे पहचाने और डेथ क्रॉस कैसे पहचाने, ये हम यहाँ पे समझते हैं। उससे पहले हमें यहाँ पे एम ए समझना होगा कि एम ए क्या होता है। सबसे पहले हम यहाँ पे, सबसे पहले आपको क्या करना है, मैं बहुत नॉर्मल सी बता रहा हूँ, बेसिक से बिल्कुल। आपको सिंपली जाना है ट्रेडिंग व्यू वेबसाइट के ऊपर। मैं आईएनआर के अंदर भी बताऊंगा, जो लोग आईएनआर के अंदर सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग व्यू वेबसाइट के ऊपर जाना है और यहाँ पे आपको बिटकॉइन का चार्ट ओपन कर लेना है। B T C U S D T search करना है आपको। सबसे ऊपर आपको जो चार्ट मिलेगा यहाँ पे आपको फिर स्टॉक की जगह क्रिप्टो सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे सबसे ऊपर आपको Binance का या फिर बायबिट, जो भी आप यहाँ पे एक्सचेंज चाहते हो उस एक्सचेंज का यहाँ पे चार्ट ओपन कर लेना। हम लोग मान लो यहाँ पे Binance का ओपन कर लेते हैं, अभी के लिए हमने Binance का चार्ट को यहाँ पे ओपन कर लिया। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, पहले मैं यहाँ पे इंडिकेटर्स वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब बिल्कुल ये नॉर्मल चार्ट हो गया जैसा आपके में खुल के आएगा। यहाँ पे हाँ लॉगिन और करने को आएगा, अगर आपने लॉगिन कभी नहीं करा होगा ट्रेडिंग व्यू वेबसाइट के ऊपर तो आप लॉगिन भी वहाँ पे कर लेकर ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम नाम है, दोबारा से मैं बोलता हूँ ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम, ठीक है। सर्च करके आराम से बिटकॉइन का चार्ट ओपन कर लेना। उसके बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पे सिंपली इंडिकेटर्स में जाना होगा। ये एफ एक्स जो यहाँ पे बना हुआ है छोटा, यहाँ पे इंडिकेटर्स एंड स्ट्रेटेजी लिखा हुआ आएगा, इस पे आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको सर्च करना होगा एम ए यानी कि मूविंग एवरेज, और एम ए पे आपको दो बार यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। दो बार आपने नॉर्मली क्लिक कर दिया, अब यहाँ पे दो एम ए निकल के आ गए। अब यहाँ पे इनको अलग-अलग पहले हमें देखना पड़ेगा किस पार्ट में क्या करना है। बेसिकली एम ए की हमें सेटिंग करनी होगी, उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा क्या होता है एम ए, क्या सारी चीज़ें होती हैं। पहले आप सेटिंग्स वगैरह देख लो कि कैसे आपको करनी है। यहाँ पे आपको जाना है, जो एम ए नाइन लिखा हुआ आपको दिख रहा है क्लोज, इसके ऊपर आपको दो बार क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बेसिकली स्टाइल लिखा हुआ आएगा कि आपको कौन से कलर में करना है। हम इसको यहाँ पे ब्लू कलर कर दे रहे हैं, डार्क ब्लू वाला कलर, और यहाँ पे इसको ओके कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे एक सेटिंग रह गई, दोबारा एक बार क्लिक करते हैं, इनपुट में जाऊँगा मैं, इनपुट में जाने के बाद मैं इसको 50 यहाँ पे कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो हमने यहाँ पे पहले वाले एमए को कितना कर दिया, 50। अब यानी कि 50 डेज़ का मूविंग एवरेज हो गया। अब कैसे हो गया वो मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी, एक एक चीज़ आपको यहाँ पे बेसिक समझाऊंगा। उसके बाद हमें दो बार यहाँ पे नीचे वाले पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे नीचे वाले पे भी सेम हमें वही चीज़ करनी है, हमें यहाँ पे 100 कर देना है, माफ़ कीजिए 200 कर देना है यहाँ पे। तो हमने यहाँ पे कर दिया 200। तो एक ऊपर वाला जो था, हम डेली चार्ट देख रहे हैं, तो यहाँ ऊपर वाला जो हमारा था ये हो गया 50 डेज़ का मूविंग एवरेज और नीचे वाला हो गया हमारा 200 डेज़ का मूविंग एवरेज। मैं दोबारा से अभी समझाऊंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अभी मैं सिर्फ ऐड कर रहा था आपको क्या काम करना है, पहले इतना काम आपको कर लेना है। और इसको हम दोबारा से कलर दे देते हैं एक, हम यहाँ पे स्टाइल पे जाएंगे दोबारा से और इसको हम ब्लैक कलर दे देंगे फिलहाल के लिए, ठीक है। तो आपको अच्छा भी रहेगा, विजिबल रहेगा थोड़ा। तो 200 डेज़ का मूविंग एवरेज को हमने दे दिया ब्लैक कलर और ब्लू कलर हमने दे दिया 50 डेज़ की मूविंग एवरेज को। अब मूविंग एवरेज क्या होता है, अब आपने एवरेज बहुत बार एक वर्ड सुना होगा अपने, अगर आप पढ़ते होगे क्लास के अंदर भी सुना होगा और भी बहुत जगह सुना होगा। मान लो कि मेरे टेस्ट हैं लगातार 10 टेस्ट हैं, ठीक है, तो 10 टेस्ट में मेरा कितने मार्क्स आए, उन सारे मार्क्स को जोड़ के एक एवरेज प्राइस हम निकाल लेंगे। तो उसी को बेसिकली बोलते हैं हम एवरेज, कि 10 दिन के अंदर 10 टेस्ट जो मैंने दिए उसके अंदर मेरा एवरेज प्राइस कितना रहा, मतलब जो मेरे जितने भी ओवरऑल मार्क्स आए हैं उसमें से जो मेरे टोटल मार्क्स होंगे उसको यहाँ पे आ, मतलब मैथमेटिक थोड़ी करके एवरेज प्राइस एक निकाल लिया जाएगा। सेम उसी तरीके से यहाँ पे होता है मूविंग एवरेज। अगर हम बात करें पिछले यहाँ पे अगर हमने 50 डेज, जैसे यहाँ पे हमने क्या करा, इसको 50 सिलेक्ट करा है, तो ये 50 कैंडल्स जो आपको दिख रही हैं यहाँ पे डेली आपको सिलेक्ट करना होगा टाइम फ्रेम, यहाँ पे 1 आवर 4 आवर नहीं चलेगा, डेली का हम देखेंगे जब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं डेथ क्रॉस की। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि पिछले जो 50 कैंडल्स ये रही हैं या पिछले 50 दिन जो रहे हैं उसका एक एवरेज प्राइस कितना रहा है। ये जो ऊपर नीचे मूव करा है बिटकॉइन, इसमें पिछले 50 दिन में एक एवरेज प्राइस बिटकॉइन का क्या रहा है वो यहाँ पे शो करेगा ये 50 वाला, मतलब पिछले 50 कैंडल का शो करेगा ये 50 वाला। वैसे ही ये 200 का जो ये मैंने यहाँ पे 200 जो सिलेक्ट करा, ये 200 डेली मूविंग एवरेज हो गया। हम डेली चार्ट खोले हुए हैं तो डेली मूविंग एवरेज हो गया, 4 आवर का खोलते तो 4 आवर का होता, यानी कि पिछले ये जितनी भी पिछली 200 जो ये कैंडल होती 4 घंटे की, उसका ये एक एवरेज प्राइस दिखाता अगर यहाँ पे हम 4 आवर का खोलते। हमने डेली खोला हुआ है तो पिछली डेली की मतलब पिछले 200 दिन की जो ये कैंडल्स बनी हुई हैं, 1 2 3 4 5 ऐसे करके 200 जो दिन की बनी हुई हैं, ये 200 जो पिछली कैंडल्स बनी हुई हैं उसका एक एवरेज प्राइस कितना होगा वो यहाँ पे हमें शो करेगा, कौन सा, ये वाला 200 डेली मूविंग एवरेज। वैसे ही यहाँ पे 50 वाला भी वही उसी तरीके से वर्क करेगा। पिछले 50 दिन के अंदर क्या एक मूविंग मतलब एक पूरा एवरेज प्राइस क्या रहा है इन कैंडल्स का, पिछली जो 50 कैंडल है 1 2 3 4 5 6 ऐसे करके जो पिछली 50 कैंडल रही हैं उनका एक एवरेज प्राइस कितना रहा है, जो भी ऊपर नीचे का है एक एवरेज प्राइस कितना रहा है वो यहाँ पे शो करेगा 50 डेज़ का। मतलब मान लो कि 50 डेज़ का यहाँ पे शो कर रहा है कि पचास हज़ार डॉलर के आसपास, यानी कि पिछले 50 जो यहाँ पे कैंडल्स बनी है उसका एक एवरेज प्राइस यहाँ पे क्या रहा है फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड डॉलर, यानी कि पिछले 50 दिन का एक एवरेज प्राइस हम निकालें तो वो यहाँ पे आएगा फिफ्टी थाउजेंड डॉलर। उसी तरीके से पिछले 200 दिन का एक एवरेज प्राइस आप निकालोगे तो वो यहाँ पे आएगा टू, लगभग forty eight thousand two hundred dollar के आसपास। तो ये, ये चीज़ शो करता है। अब बात आती है कि डेथ क्रॉस क्या होता है। देखो यहाँ पे मैंने आपको मूविंग एवरेज समझा दिया कि कैसे हम लगाते हैं चार्ट में, कैसे मूविंग एवरेज यहाँ पे वर्क करती है। उम्मीद करता हूँ कि मूविंग एवरेज तो आपको समझ में आया होगा थोड़ा बहुत, जितना भी आपको समझ में आया होगा, लेकिन आया होगा आपको समझ में। अब क्या होगा यहाँ पे, जब ये जो 50 डेज़ की मूविंग एवरेज है, आप यहाँ पे देख रहे हो ये 50 डेज़ की मूविंग एवरेज है, जब ये क्रॉस करती है यहाँ पे 200 डेज़ के मूविंग एवरेज को, यहाँ पे 50 डेज़ की मूविंग एवरेज ऊपर की साइड से आ रही है, ध्यान रखिएगा ऊपर की साइड से जब 50 डेज़ की मूविंग एवरेज क्रॉस ओवर करती है यहाँ पे 200 डेज़ के मूविंग एवरेज को, तो जो यहाँ पे क्रॉस ओवर जो होता है उसको हम बोलते हैं डेथ क्रॉस। ये पिछली बार कहाँ पे हुआ, किस तरीके से दिखता है, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, दोबारा से बोल रहा हूँ। जब यहाँ पे 50 डेज़ का moving average, daily chart open करोगे, 50 डेज़ का यहाँ पे निकालोगे, मूविंग एवरेज यहाँ पे क्रॉस ओवर करेगा, इसको कट करता हुआ नीचे की साइड मुड़ेगा, तो हम उसको बोलेंगे डेथ क्रॉस। वैसे ही जो गोल्डन क्रॉस होता है वो उसका उल्टा होता है। यहाँ पे अगर 200 डेज़ का मूविंग एवरेज ऊपर की साइड से आता हुआ यहाँ पे क्रॉस करेगा 50 डेज़ के मूविंग एवरेज को, तो वो होगा एक गोल्डन क्रॉस। अब यहाँ पे आपका बात करता हूँ कि गोल्डन क्रॉस कहाँ पे हुआ। ये देखो यहाँ पे हम आ जाते हैं इस चार्ट के ऊपर, ये आप देखोगे बिटकॉइन का ही चार्ट है। बेसिकली सितंबर की ये बात है जब हमें एक क्या होता हुआ दिखा था, गोल्डन क्रॉस होता हुआ दिखा था। गोल्डन क्रॉस कैसे होता हुआ दिखा था, यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो कि जो टू हंड्रेड डेज का मूविंग एवरेज है, मैंने आपको क्या बताया अभी, ऊपर की साइड से जब 200 डेज का मूविंग एवरेज नीचे की साइड इसको क्रॉस ओवर करेगा फिफ्टी डेज मूविंग एवरेज को, तो जो होगा वो होगा एक गोल्डन क्रॉस। तो यहाँ पे हुआ गोल्डन क्रॉस, उसके बाद दो, मतलब एक दो दिन, यहाँ पे तीन चार दिन प्राइस नीचे गया, लेकिन उसके बाद आपको बड़ा पंप देखने को मिला। तो गोल्डन क्रॉस के बाद एक पंप आया, आपने यहाँ पे क्लियरली चीज देख ली। हम थोड़ा सा पीछे चलते हैं चार्ट के अंदर और देखते हैं यहाँ पे किस तरीके से ये वर्क करा है। यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली बहुत ही अच्छा प्यारा सा एक एग्जाम्पल है ये, बेसिकली उन्नीस जुलाई का एग्जाम्पल है। यहाँ पे आपको क्लियरली दिखेगा कि 50 डेज का मूविंग एवरेज ही चल रहा है, ब्लू लाइन हमारी चल रही है, इसने क्लोज यहाँ पे क्रॉस ओवर करा है ब्लैक लाइन को। ब्लैक लाइन क्या है हमारा 200 डेज का मूविंग एवरेज, आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने कलर भी करा था। तो इसको जब यहाँ पे क्रॉस ओवर करा है तो यहाँ पे एक डेथ क्रॉस हुआ है। ये है हमारा डेथ क्रॉस जिसकी सब लोग बात कर रहे हैं। तो ये जो डेथ क्रॉस हुआ है, इसके बाद आप क्लियरली देख सकते हो कि मार्केट यहाँ पे नीचे की साइड और ज़्यादा डंप करी है, रिकवरी बाद में आई है, लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें डेथ क्रॉस की बात की तो उसके बाद मार्केट ने डंप करा है यहाँ पे, यानी कि डेथ क्रॉस भी काफ़ी अच्छे से वर्क करा, काफ़ी अच्छे से इंडिकेटर ने ये काम करा। बेसिकली इसका जो काम है वो यही बताना कि डंप कब आ रहा है या मार्केट के अंदर पंप कब आ रहा है, और दोनों ही बार आपने यहाँ पे देखा कि अच्छे से ये वर्क करा। थोड़ा और पीछे हम जाते हैं, देखते हैं कितना अच्छे से ये वर्क करता है। इसको समझने के लिए थोड़ा सा और, और हम यहाँ पे थोड़ा सा और पीछे आएंगे अगर चार्ट के अंदर, मैं ये बेसिकली लाइव ही बना रहा हूँ तो थोड़ा सा अगर मिस्टेक वगैरह हो जाए तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन आप देख सकते हो क्लियरली यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ और कहाँ कहाँ हमें होता हुआ दिखा है गोल्डन क्रॉस और डेथ क्रॉस। यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे क्या हुआ था, ये जो जगह आप देखोगे लगभग फरवरी की बात है, यहाँ पे 2020 की बात है। यहाँ पे क्या हमें देखने को मिला था, एक गोल्डन क्रॉस। बेसिकली क्या हुआ था, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ थोड़ा सा और ये अच्छे से जूम आउट होके यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे हमें एक डेथ क्रॉस देखने को मिला था। यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो, लगभग ये बात है यहाँ पे कब की, मार्च की। मार्च के अंदर यहाँ पे क्या हुआ था, फिर से वही ट्वेंटी मतलब माफ़ कीजिएगा फिफ्टी डेली मूविंग एवरेज ने यहाँ पे क्रॉस ओवर करा था 200 डेली मूविंग एवरेज को, और उसके बाद मार्केट के अंदर आपके लिए देख सकता हूँ यहाँ पे कुछ टाइम डम रहा, लेकिन उसके बाद मार्केट रिकवरी कर गई। तो यहाँ पे इस बार थोड़ी सही से वर्क नहीं करा, शॉर्ट टर्म में ज़रूर वर्क करा, शॉर्ट टर्म में यहाँ पे डंप आया, लेकिन उसके बाद मार्केट रिकवरी कर गई। उसके बाद हम थोड़ा सा और अगर हम पीछे जाएं कि किस तरीके से ये वर्क करा है डेथ क्रॉस गोल्डन क्रॉस, तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे भी हमें एक डेथ क्रॉस देखने को मिला था। अगर यहाँ पे हम बात करें, लगभग ये बात है 26 अक्टूबर 2019 की, और यहाँ पे जो डेथ क्रॉस आया था वो बहुत तगड़ा वाला डेथ क्रॉस था। यहाँ पे जब इसी तरीके से ऊपर की साइड से लाइन आ रही थी, ब्लू लाइन जो है 50 डेज की मूविंग एवरेज, इसने क्रॉस करा नीचे वाली लाइन को 200 डेज की मूविंग एवरेज को, और उसके बाद क्या होता है आप सभी लोग जानते हैं, मैंने आपको बताया डेथ क्रॉस। लेकिन उसके बाद आप देखोगे एक फेक पंप आया, फिर यहाँ पे मार्केट डंप कर गई और एक बियर मार्केट शुरू हो गई। काफ़ी टाइम तक ही चली, लगभग एक दो महीने का पीरियड था। उसके बाद फिर मार्केट ने रिकवरी भी वहाँ पे दिखाई। तो ओवरऑल यहाँ पे मैं आपको दिखाना क्या चाह रहा था कि डेथ क्रॉस के अंदर मार्केट डंप तो करती है, चांसेस तो ज़्यादा बनते हैं कि भाई मार्केट डंप करेगी, लेकिन वो कितने टाइम तक डंप रहेगी इसकी कोई गारंटी यहाँ पे रहती। हो सकता है कि 15 दिन रहे, हो सकता है 20 दिन रहे, या ये भी हो सकता है मे बी 3 महीने या 1 महीना भी रह सकती है। तो ये कोई प्रिडिक्ट यहाँ पे नहीं कर सकता कि कब तक यहाँ पे जो है मार्केट डंप रहेगी बेसिकली। तो उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पे डेथ क्रॉस का मतलब समझ में आया होगा कि डेथ क्रॉस से क्यों इतना लोग डरते हैं। यहाँ पे आपने मार्क, अ, मतलब बिटकॉइन के चार्ट के अंदर देखा कि कितने ज़्यादा यहाँ पे डेथ क्रॉस और गोल्डन क्रॉस यहाँ पे वर्क करें, उन्होंने अच्छा इंडिकेशन दिया है। हालांकि एक दो बार नहीं करना है ठीक से वर्क, लेकिन मोस्टली टाइम हम कह सकते हैं कि 70-80% वर्क करता है, ये इंडिकेट करते हैं कि कब बाय करना है कब सेल करना है। तो ये बेसिकली होता है गोल्डन क्रॉस और डेथ क्रॉस। आप उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे कि डेथ क्रॉस पे बेसिकली हमें शॉर्ट करना होता है, जो लॉन्ग शॉर्ट करते हैं बिटकॉइन को, और गोल्डन क्रॉस के बाद हमें लॉन्ग करने का देखना होता है। लेकिन पूरा इंडिकेटर के ऊपर आप डिपेंड होकर नहीं सकते, आपको चार्ट पैटर्न सारी चीज़ें समझनी होंगी अगर आपको लॉन्ग शॉर्ट यहाँ पे करना है। मेरा काम था यहाँ पे आपको समझाना कि डेथ क्रॉस और गोल्डन क्रॉस क्या होता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको इतना समझ में आ गया होगा। आईएनआर के अंदर कैसे देखते हैं, आईएनआर के अंदर सिंपल आपको कॉइन डीसीएक्स के ऊपर जाना है, प्रो के ऊपर क्लिक करना है, स्पॉट के ऊपर क्लिक करना है, और यहाँ पे आप देख सकते हो विजिट स्पॉट पे आपको जाना होगा। यहाँ पे आपको सर्च करना होगा BTC और आईएनआर का चार्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये रहा BTC INR, यहाँ पे चार्ट आपका ओपन हो जाएगा। सिंपली यहाँ पे आप इंडिकेटर्स में जाओगे, एम ए सर्च करोगे जैसे हमने वहाँ पे करा था, तीन दो बार क्लिक करोगे एम ए के ऊपर और यहाँ पे आप उसी तरीके से आप मैनेज कर लोगे एम ए को। और यहाँ पे भी आप डेथ क्रॉस और गोल्डन क्रॉस देख सकते हो आईएनआर के अंदर। तो उम्मीद करूंगा आपको आईएनआर के अंदर भी समझ में आ गया होगा कैसे हमें डेथ क्रॉस गोल्डन क्रॉस को देखना है, कैसे हमें समझना है डेथ क्रॉस और गोल्डन क्रॉस को। अब बात करते हैं यहाँ पे मार्केट के बारे में। तो मार्केट के अंदर अगर हम अभी देखें, बिटकॉइन को देखें, मतलब पहले एस एन पी 500 को देखें, तो यहाँ पे कहीं से कहीं तक डेथ क्रॉस होता हुआ नहीं दिख रहा है अगर हम बात करें यूएस की स्टॉक मार्केट के अंदर। तो वहीं हम बात करें अगर बिटकॉइन के बारे में, अगर मैं बिटकॉइन का चार्ट आपको यहाँ पे सिंपली ओपन करके दिखाऊँ तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो, मेरा यहाँ पे ये जो कलर है फिफ्टी एम ए और टू हंड्रेड एम ए यहाँ पे लगा हुआ है। ब्लैक कलर की लाइन जो है ये टू हंड्रेड एम ए है और यहाँ पे जो ऑरेंज लाइन आप देख रहे हो ये होगी हमारी फिफ्टी डेली मूविंग एवरेज। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली लोग क्यों बात कर रहे हैं। बेसिकली डेली का चार्ट मैंने ओपन कर लिया है, यहाँ पे ये लाइन जो आ रही है फिफ्टी डेज की मूविंग एवरेज, ये यहाँ पे नीचे आ रही है। मैं इसको कलर चेंज कर देता हूँ, आपको थोड़ा सा सही लगेगा। उसके बाद फिर मैं इसका कलर क्या करूँ, यहाँ पे ब्लू कर दे रहा हूँ जैसे हमने अभी करा था, तो उम्मीद करूँगा आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ये देखो यहाँ पे फिफ्टी डेज़ का मूविंग एवरेज, वही ब्लू लाइन जो है हमारी वो यहाँ पे आ रही है इसको क्रॉस करने। अगर ये लाइन एक दो दिन के अंदर इसको क्रॉस करती है, इस तरीके से कुछ रहता है, ब्लू लाइन ऐसे आ जाती है और ब्लैक लाइन ऐसे निकल जाती है, तो ये हो जाएगा हमारा डेथ क्रॉस, यहाँ पे जो क्रॉसिंग होगी अगर क्रॉस करती तो। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि ये पूरी तरीके से क्रॉस नहीं करती और यहीं से मतलब मिलके मिलके बिल्कुल ऊपर की साइड निकल जाती है। ऐसा होता हुआ देखा है मैंने पिछली बार, मतलब I think एक साल, एक डेढ़ साल पहले, एक डेढ़ साल के बीच में देखा था, ऊपर की साइड निकल जाती है, मतलब बिल्कुल टच करते हुए। तो वो यहाँ पे नेग्लेक्ट हो जाता है एक तरह से और वहाँ पे डेथ क्रॉस फिर नहीं होता। जब क्रॉस ओवर करेगी पूरी तरीके से तब वो डेथ क्रॉस वहाँ पे माना जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको सही में आया होगा क्यों लोग यहाँ पे डेथ क्रॉस की वजह से डर रहे हैं। मेरा पर्सनली ओपिनियन बताऊँ तो जब तक डेथ क्रॉस नहीं हुआ है तब तक मुझे नहीं लगता कोई डरने वाली बात है। अगर डेथ क्रॉस होता भी है तो डेथ क्रॉस का मतलब ये नहीं है कि बेयर मार्केट पूरी तरीके से स्टार्ट हो जाए। हो सकता है शॉर्ट टर्म टाइम पीरियड के अंदर थोड़ा सा डंप आए, उसके बाद मार्केट रिकवरी कर जाए। लेकिन हाँ, अभी तक हम देखें हिस्ट्री के हिसाब से तो बिटकॉइन की हिस्ट्री यही कहती है कि डेथ क्रॉस एक बुरा इंडिकेशन होता है और डेथ क्रॉस के बाद हमें मार्केट के अंदर डंप देखने को मिलते हैं। वो डंप कितने बड़े होंगे, कितनी टाइम में रिकवरी करेगी, इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। अगर मैं पर्सनली बताऊं, अगर डंप आता है यहाँ से, अगर लेवल टूटते हैं ये बेसिकली यहाँ पे डेली कैंडल के अंदर, डेली के डेली के चार्ट के अंदर बिटकॉइन का प्राइस चालीस हज़ार डॉलर के लेवल को तोड़ता है, तो हम हाँ मैं मान सकता हूँ चालीस से जैसे हम थर्टी एट थाउजेंड डॉलर पे गिरेंगे, उससे नीचे जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे थर्टी एट थाउजेंड पे थोड़ा सा बहुत सपोर्ट है हल्का फुल्का, लेकिन उसके बाद हमें अगला लेवल यहाँ पे ट्वेंटी नाइन थाउजेंड देखने को मिलेगा और वो फिर हम बियर मार्केट के अंदर एंटर कर जाएंगे अगर वैसा होता है तो। बाकी नहीं सोचें उस बारे में तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि ऑलरेडी हम काफ़ी लॉस में हैं, मैं पर्सनली भी लॉस में हूँ, दूसरों का क्या ही बोलूँ। तो कोई भी नहीं चाहेगा कि वो कंडीशन यहाँ पे बने, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट काफ़ी डंप कर चुकी है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। गोल्डन क्रॉस, डेथ क्रॉस आपको समझ में आया होगा। यहाँ पे भी आप देख सकते हो, सेम आप देख सकते हो टू हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज यहाँ पे नीचे की थी और ये जो हुआ यहाँ पे गोल्डन क्रॉस हुआ, बेसिकली ऊपर की साइड से यहाँ पे आई 200 डेज की मूविंग एवरेज, नीचे की साइड से यहाँ पे जा रही थी 50 डेज की मूविंग एवरेज। जब 200 डेज की मूविंग एवरेज ने ऊपर से नीचे को क्रॉस करा तो यहाँ पे हुआ गोल्डन क्रॉस। वैसे ही उसका उल्टा जब 50 डेज की मूविंग एवरेज ने ऊपर से नीचे क्रॉस करा तो वो हो गया डेथ क्रॉस। यहाँ पे आप नीचे भी देख सकते हो, इनको आप यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखो ये आई 50 डेज की मूविंग एवरेज, यहाँ पे नीचे आई 200 डेज की, जैसे क्रॉस ओवर हुआ यहाँ पे हुआ डेथ क्रॉस। तो उम्मीद करता हूँ डेथ क्रॉस गोल्डन क्रॉस आपको समझ में आया होगा, कैसे देखते हैं, कैसे आपको स्टडी करना है, ये भी आपको यहाँ पे समझ में आया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कोई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।